सोशल मीडिया पर गौरक्षा दल द्वारा गौ तस्करों को पकड़ने का एक वीडियो वायरल हो रहा है। दरअसल यह घटना दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस हाईवे की है, जहां सनातन गौरक्षा सेवा दल जब गौ तस्करों को पकड़ने के लिए उनकी गाड़ी के पीछे लगा तो गौ तस्करों ने उनकी गाड़ी पर फायरिंग कर दी, जिससे गौ रक्षा दल की गाड़ी बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। इस दौरान गौ रक्षा दल के कई सदस्यों के चोट भी लगी है। घटना के दौरान गौ तस्करों के ट्रक के टायर फट गए। उसके बावजूद भी कई किलोमीटर तक गौ तस्करों ने लोहे के रिम पर अपना ट्रक दौड़ाया, लेकिन लंबी दूरी तक गौ तस्करों का पीछा कर बड़ी मशक्कत के बाद हरियाणा सीमा में पुलिस और गौ रक्षा दल ने एक गौ तस्कर को पकड़ लिया और बाकी लोग फरार हो गए। सनातन गौरक्षक अनिल ने बताया कि गौ तस्कर इतने बेखौफ हैं, उन्हें न तो कानून का भय है और न ही पुलिस का डर। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे सनातन गौ सेवा दल ने गौ तस्करों की गाड़ी को रोकने का प्रयास किया तो उन्होंने फायरिंग कर दी। फायरिंग की सूचना पुलिस को दी गई। पुलिस ने नाकेबंदी की तो गौ तस्करों ने पुलिस पर भी फायरिंग कर दी। पुलिस ने बड़ी मशक्कत के बाद एक गौ तस्कर को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए आरोपी का नाम जुबेर बताया जा रहा है। साथ ही गौ तस्करों के कब्जे से नौ गौवंश को मुक्त कराया गया। उन्होंने बताया, दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे पर क्यूआरटी पुलिस टीम की तैनाती होने से काफी प्रभाव पड़ा है और हाईवे से होने वाली तस्करी पर कुछ हद तक लगाम लगी है। घटना को लेकर गौ रक्षा दल पुलिस अधीक्षक से मिला और पूरी घटना से अवगत कराया। गौ तस्करों के हौसले इतने बुलंद हो चुके हैं कि गौ तस्कर शहर में सड़कों पर बैठी गायों को उठाकर ले जा रहे हैं। हालांकि पुलिस अधीक्षक आनंद शर्मा की तत्परता से शहर के विभिन्न चौराहों पर पुलिस नाके लगने के कारण गौ तस्करों पर कुछ हद तक लगाम लग सकी है।
घटना है दिल्ली बॉम्बे एक्सप्रेस हाईवे की। गो तस्कर इतने बेखौफ हो चुके हैं जिनके दिल और दिमाग के अंदर बिल्कुल भी प्रशासन का भय नहीं है। आए दिन गो तस्करी कर रहे हैं। उसके बावजूद देखिए कि हमने उस गाड़ी को रोकने का प्रयास किया तो आप दिखा सके तो ये दिखाइए कि इसके ऊपर कितनी गोलियां मारी गई हैं गाड़ी के ऊपर। और उसके बाद में हमने इसकी सूचना हरियाणा पुलिस को दी तो हरियाणा पुलिस के ऊपर भी उन्होंने फायरिंग करी। बाकी काफ़ी मशक्क़त के बाद हरियाणा पुलिस के सहयोग से व सनातन गोरक्षा दल के सहयोग से उस गाड़ी को पकड़ा गया, जिसके अंदर नौ गोवंश थे और एक तस्कर को भी गिरफ्तार किया है और वो अपना नाम जुबेर बता रहा था।